हेलो प्यारे बच्चों, welcome again. बच्चों इस वाले वीडियो में हम लोग Exercise 1.3 का जो सेकंड नंबर का क्वेश्चन है इसे सॉल्व करने जा रहे हैं। यहाँ पर हमको प्रूव करना है कि 3 + √2 + 3 + 2 √5 जो है वो एक इरेशनल नंबर है। अगर आपने पहला वाला वीडियो देखा है तो ये आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा, उससे ये ईजी मेथड से बनेगा। इसके बाद हम लोग जो आगे के वीडियोज़ बनाएंगे उनका लिंक, साथ ही साथ जो मैं नोट्स प्रोवाइड कराऊंगा इन सारे सॉल्यूशन का, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं और इस क्वेश्चन को जल्दी से सॉल्व करना सीखते हैं। तो देखो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, फिर से वही मेथड यूज़ करेंगे कॉन्ट्राडिक्शन वाला, यानी कि खुद को गलत साबित करना रहेगा हमको। हम मान लेंगे कि 3 + 2 √5 जो है वो क्या है, एक रैशनल नंबर है। एक्चुअल में है इरेशनल, लेकिन हम लोग खुद को गलत साबित करने के लिए इसको एक रैशनल नंबर मान लेते हैं। तो अगर ये रैशनल नंबर है तो हमारा 3 + 2 √5 जो होगा वो इक्वल हो जाएगा p by Q के, क्योंकि p by Q जो होता है हमारा एक रैशनल का फॉर्म होता है। यहाँ पर लिख देंगे where q is not equal to 0, जो q है वो 0 के बराबर नहीं है, कभी भी हमारा जो डिनोमिनेटर में होता है वो 0 नहीं होता है। ओके, तो अब अगर ये हमारा इसके बराबर है तो अब हम लोग को इसको ही सॉल्व करना है और यहाँ से हमको अपने आप को गलत साबित करना है। कैसे गलत साबित करेंगे, पहले तो हम लोग 3 को इधर ट्रांसफर करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा 2 √5 इक्वल टू p by में q minus में 3, क्योंकि इधर प्लस में 3 था, तो ये हो जाएगा 2 √5 इक्वल टू q इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा। शॉर्टकट तरीका है कि यहाँ पर नीचे में 1 छुपा हुआ है तो आप इसको क्या करो, इससे मल्टीप्लाई करो और माइनस है तो ऊपर में माइनस कर दो, तो p minus में q का 3 से मल्टीप्लाई होगा तो 3q और नीचे में q और 1 का जो LCM होगा वो q ही रहेगा। इस तरीके से आ गया। अब हम लोग इसको इधर ट्रांसफर कर देते हैं 2 को, तो 2 यहाँ पर मल्टीप्लाई में इधर आकर के डिवाइड में हो जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा √5 इक्वल टू p minus में 3q divide by में 2q, इस तरीके से हो जाएगा ये हमारे पास। अब हम लोग क्या जानते हैं कि p by q जो है वो एक रैशनल नंबर है, इसका मतलब कि ये हमारा क्या होगा, एक रैशनल नंबर होगा। अगर आपको इसको अलग अलग मैं लिख करके दिखाऊँ तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ ना, p by में 2q और माइनस में 3q by में 2q, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि अगर डिनोमिनेटर में कुछ भी नंबर लिखा हुआ है तो उसको हम लोग ऊपर वाले न्यूमरेटर के साथ अलग अलग लिख सकते हैं, क्योंकि जब हम लोग सॉल्व करते हैं तो जो सेम सेम डिनोमिनेटर आता है उसको एक बार लिखा जाता है। तो इसको इस तरीके से हम लोग लिख लिए। तो हमारा p by q जो था वो हमारा एक रैशनल नंबर था, तो जो p by 2q होगा ये भी क्या होगा, एक रैशनल नंबर हो जाएगा। और अगर ये हमारा एक रैशनल नंबर है तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये हमारा पूरा का पूरा एक रैशनल नंबर है। तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे कि p minus में 3q by में 2q is a rational number, ये हमारा एक रैशनल नंबर है, रैशनल नंबर। तो इसलिए सो √5 is also एक रैशनल नंबर। अगर इधर रैशनल नंबर है, बीच में इक्वल की साइन बनी हुई है, तो इधर भी जो होगा वो भी एक रैशनल नंबर होगा। तो लिखेंगे so √5 is also a rational number, ये भी एक रैशनल नंबर होना चाहिए। लेकिन अभी हमने पिछले वाले क्वेश्चन में क्या देखा था कि √5 जो होता है वो एक इरेशनल नंबर होता है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे and now we arrived in at a contradiction. हम लोग एक कॉन्ट्राडिक्शन में आ जा रहे हैं, एक विरोधाभास में आ जा रहे हैं, कॉन्ट्राडिक्शन। और कॉन्ट्राडिक्शन क्या है? कॉन्ट्राडिक्शन ये है कि √5 एक रैशनल नंबर है, क्योंकि हमने अभी प्रूव किया था पिछले वाले क्वेश्चन में ही, और हम जानते भी हैं कि कोई भी जो रूट के अंदर नंबर है अगर वो परफेक्ट स्क्वायर नहीं है तो वो इररेशनल होता है। तो now we arrive at a contradiction, हम लोग एक कॉन्ट्राडिक्शन में आ गए कि हम लोग रैशनल बोल रहे हैं और वो इररेशनल होता है, है ना। सो इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारा एजम्पशन था, जो हमने माना था, इसको हमारा एक रैशनल नंबर हमने माना था ना, तो वो हमारा गलत है। सो हम लोग इसको ऐसे लिख भी सकते हैं कि so our assumption is wrong, हमारा जो अनुमान था वो क्या हो गया, वो रॉन्ग हो गया, गलत हो गया। और अगर हमारा अनुमान रॉन्ग है, इसका मतलब कि 3 + 2 √5 is an irrational number. तो इस तरीके से आपको छोटे छोटे स्टेटमेंट्स थोड़े से लिखने पड़ेंगे और आपका जो क्वेश्चन है वो पूरा पूरा सॉल्व हो जाएगा। इस तरीके से आपको ये क्वेश्चन कंप्लीट होता है। I hope अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा। कुछ भी डाउट हो तो इंस्टाग्राम टेलीग्राम के थ्रू पूछिएगा, वहाँ पर मैं आपके लिए अवेलेबल रहने की कोशिश करूँगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, जहाँ पर जो आगे क्वेश्चन बचे हुए हैं उन्हें भी मैं आपको इसी तरीके से बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ समझा दूंगा। Thank you for watching.